नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं आचार्य आशीष सेमवाल आपके चैनल Astro Kalganana में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं शनि ग्रह के गोचर प्रभाव के बारे में। शनि ग्रह 17 जनवरी 2023 को मकर राशि को छोड़ करके कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और कुंभ राशि में जब शनि ग्रह प्रवेश करेंगे, शनि ग्रह किन राशियों को मालामाल बनाने वाले हैं और कौन सी ऐसी राशियां हैं जिन पर शनि ग्रह अपनी दृष्टि से या प्रभाव से उनको पीड़ित करने वाले हैं, मैं आपको इस विषय पर आज जानकारी देने वाला हूं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपके पास सर्वप्रथम हमारे वीडियो पहुंचे और उस वीडियो की जानकारी से आप लाभ ले सकें। प्रिय दर्शकों, ज़्यादा समय न लेते हुए मैं आपको बता दूं, शनि ग्रह का जो गोचर 17 जनवरी 2023 को हो रहा है, उस गोचर से कोई ऐसी राशियां हैं जिन पर शनि ग्रह बहुत ही ज़्यादा वर्षा करने वाले हैं, धन की वर्षा करने वाले हैं। कोई ऐसी राशियां हैं जिनको शनि ग्रह कष्ट पहुंचाने वाले हैं। तो शनि ग्रह जब भी किसी राशि में गोचर करते हैं तो वो दो राशियों को आपकी अपनी ढैया से परेशान करते हैं और तीन राशियों पर शनि साढ़ेसाती प्रारंभ हो जाती है और दो राशियां ऐसी होती हैं जिन पर कंटक शनि प्रारंभ हो जाता है। तो मैं आपको पहली राशि बताने जा रहा हूं, शनि की साढ़ेसाती जिस पर प्रारंभ होने वाली है, वो राशि है मीन राशि। मीन राशि पर 17 जनवरी 2023 को शनि ग्रह की साढ़ेसाती की प्रथम चरण प्रारंभ हो जाएगा और साढ़े सात साल आप पर शनि की साढ़ेसाती रहेगी। दूसरी वो राशि है कुंभ राशि, जिस राशि में शनि महाराज गोचर कर रहे हैं, उन पर 17 जनवरी 2023 को द्वितीय चरण यानी मध्यम शनि प्रारंभ हो जाएंगे। आपके ऊपर कुंभ राशि वालों 5 वर्ष तक शनि की साढ़ेसाती रहेगी। और तीसरी राशि है मकर राशि, जिस मकर राशि पर 17 जनवरी 2023 को शनि ग्रह की अंतिम चरण प्रारंभ हो जाएगा, यानी कि 2.5 वर्ष तक शनि ग्रह मकर राशि को पीड़ित करने वाले हैं। और दो राशियां ऐसी हैं जिन पर शनि ग्रह की ढैया प्रारंभ हो जाए। 17 जनवरी 2023 को कर्क राशि वालों पर, क्योंकि आपकी राशि से अष्टम में शनि का गोचर होगा तो आपके ऊपर शनि की ढैया प्रारंभ हो जाएगी।
आप पर दो साल कुछ महीने आपके ऊपर शनि की ढैया रहेगी कर्क राशि वालों। और दूसरी ढैया वाली राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि पर को के ऊपर 17 जनवरी 2023 को शनि की ढैया प्रारंभ होने वाली है, क्योंकि आपकी राशि से चौथे भाव में शनि ग्रह गोचर करेंगे तो आपके ऊपर शनि की ढैया प्रारंभ हो जाएगी, जो जाकर के 2025 मार्च तक रहेगी। तो ये मैंने आपको पांच राशियां ऐसे बताई जिन पर शनि की ढैया और साढ़े सात रहेगी, और दो राशियां ऐसी हैं जिन पर शनि की कंठक शनि रहेगा, यानी कि शनि ग्रह जब अपनी राशि से पांचवें गोचर करते हैं, जिस राशि से शनि ग्रह पांचवें गोचर करते हैं और जिस राशि से शनि ग्रह दसम गोचर करते हैं, उन पर कंठक शनि प्रारंभ हो जाता है। वो राशि है, पहली राशि है तुला राशि। तुला राशि से अभी तक तुला राशि वाले ढाई वर्ष से शनि की ढैया से परेशान थे, लेकिन चिंताएं अभी भी थोड़ा बहुत तुला राशि वालों के लिए हैं। जो वीडियो के अंत में मैं उपाय बताऊंगा, उन उपाय को आप करेंगे, आपके ऊपर शनि कृपा बनेगी। वैसे तो शनि ग्रह प्रभाव कम ज़्यादा करते हैं, वो राशियों के कुंडली में जो प्रभाव होगा, आपकी कुंडली में अगर शनि ग्रह बहुत बढ़िया है तो आपको लाभ करेंगे, लेकिन अगर आपकी कुंडली में शनि ग्रह ठीक अवस्था में नहीं है तो आपको वो पीड़ित करेंगे। जिन राशियों के बारे में मैंने अभी तक बताया, चाहे वो मीन राशि हो, चाहे वो कुंभ राशि हो, चाहे वो मकर राशि हो, चाहे वो कर्क राशि हो, चाहे वो वृश्चिक राशि हो, इन सब के ऊपर प्रभाव एक जैसा नहीं रहेगा। सारे व्यक्ति जितने भी संसार में हैं उन सभी पर एक जैसा प्रभाव शनि के साढ़े साती का नहीं रहने वाला, क्योंकि कुंडलियों में अलग-अलग ग्रह अलग-अलग भाव में होते हैं, इसके प्रभाव के कारण बदलाव होता है हर एक व्यक्ति। लेकिन तब भी जब भी शनि साढ़े साती जिसके ऊपर रहती है, मानसिक चिंताएं बढ़ती हैं, बनते बनते काम रुक जाते हैं, और जिन पर ढैया रहती है उनके साथ भी ऐसा चिड़चिड़ा रहता है, काम रोजगार न बनना, कहीं ना कहीं मुसीबत आ जाना, मानसिक चिंता उनको परेशान करती है। तो ये प्रभाव शनि अपना छोड़ते हैं। और जो दूसरी कंठक शनि की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि पर भी आपकी राशि से दशमस्त शनि प्रारंभ हो जाएंगे, जबकि आपकी राशि सतपुरुष नामक राजयोग शनि ग्रह बनाएंगे। लेकिन तब भी ज्योतिष शास्त्र में लिखा गया है, जब भी शनि जिस राशि से पांचवें और दसवें गोचर करते हैं उनके लिए भी शनि थोड़ा चिंता लेके आते हैं, यानी कि थोड़ा बहुत चिंताएं रहेंगी, लेकिन कुंडली में आपकी जो प्रभाव होगा उस अनुसार बदलाव आएगा। आपके सभी के ऊपर एक जैसा प्रभाव शनि का नहीं रहेगा। और वीडियो के अंत में जो उपाय बताऊं वो उपाय जरूर करें, उससे लाभ रहेगा। और दो राशियां ऐसी हैं जिनको शनि मुक्त कर रहे हैं। वो पहली राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों को शनि साढ़े साती से अपनी मुक्त कर रहे हैं और अपनी ढैया से मुक्त कर रहे हैं मिथुन राशि वालों को, और तुला राशि को भी मुक्त कर रहे हैं। लेकिन तुला राशि वालों का की राशि से शनि पंचम होने के कारण हल्का फुल्का दिक्कतें रहेंगी, लेकिन तब भी तुला राशि वालों आप घबराएं नहीं, आपका जो पहली समस्या थी वो समस्याएं समस्याएं थोड़ा कम हो जाएंगी, क्योंकि आपकी राशि से बृहस्पति का गोचर भी अच्छा है, तो आपके लिए लाभ रहेगा 2023 में। आप चिंता ना करें। तो तुला राशि वाले, मैंने जो पहले वीडियो की तुला राशि की थी उसमें मैंने काफ़ी अच्छा बताया था, लेकिन ये है वो पूरे गोचरों के अनुसार बताया था। लेकिन ये मैं इस इस बार जो शनि का गोचर बता रहा हूँ विशेष शनि के प्रभाव के कारण बता रहा हूँ। अब मैं वो राशियां बताने जा रहा हूं जिन राशियों पर शनि ग्रह की कृपा बरसने वाली है। पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को शनि मालामाल करने वाले हैं। आपकी राशि से एकादश भाव में शनि का गोचर रहेगा तो आपको लाभप्रद रहेगा, यानी नौकरियों के लिए लाभ रहेगा, धन के लिए लाभ रहेगा, आपके रुके हुए काम बनने लग जाएंगे मेष राशि वालों। दूसरी वो राशि है जिस पर शनि अपनी कृपा बरसाने वाले हैं, वो राशि है मिथुन राशि। आपकी राशि से भाग्य में शनि ग्रह गोचर करेंगे और जब भाग्य में गोचर करेंगे तो आपको लाभ देंगे, रुके हुए काम बनेंगे, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। और तीसरी राशि है कन्या राशि, जिसको शनि महाराज शनि ग्रह मालोमाल बनाने वाले हैं, क्योंकि आपकी राशि से शनि ग्रह छठे गोचर करेंगे। शनि ग्रह जब छठे भाव में गोचर करते हैं तो शनि ग्रह भूमि भवन वाहन का सुख, ऋण से मुक्ति हो जाते हैं, विदेश से जुड़कर विदेश यात्राओं का लाभ मिलता है। शनि ग्रह जब छठे गोचर करते हैं तो संपदा उसको देते हैं। शनि ग्रह के पास है स्त्री लक्ष्मी, शनि ग्रह के पास है। आयु वृद्धि शनि ग्रह करते हैं, विवाह शनि ग्रह कराते हैं, संतान शनि ग्रह देते हैं, कुटुंब वृद्धि शनि ग्रह करते हैं। तो जिनको लाभ रहेगा उनकी सब चीजों में सब चीज जगह से उनको कुछ ना कुछ खुशखबरी सुनाई देगी। और जो चौथी राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि वालों, अभी तक आप बहुत साढ़े सात साल से परेशान हैं और शनि ग्रह अब आपको मालामाल बनाने वाले हैं, क्योंकि आपकी राशि से तीसरे भाव में शनि ग्रह का गोचर आपको संपदा देने वाला है। आपके कार्य बनेंगे, व्यापार में बढ़िया रहेगा, तरक्की आपको रहेगी, पदोन्नति रहेगी। मैं विशेष सभी राशियों के लिए कुछ ना कुछ पहले भी बताया वीडियो में, आज मैं ये बता रहा हूँ किन के लिए मालामाल होने वाले हैं, किन के लिए चिंता है, क्योंकि शनि ग्रह का गोचर अगर मैं पूरा बताऊंगा तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। आगे भी मैं बताता रहूंगा राशियों का प्रभाव, तो आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो मैं बताता रहता हूं हर एक राशि का प्रभाव के बारे में। और जो पांचवी राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि वालों का शनि ग्रह आपकी राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे। वैसे तो वहां पर वो ससपुरुष नामक राजयोग बना रहे हैं शनि ग्रह केंद्र में। जब शनि ग्रह बैठते हैं अपनी ही राशि में, यानी मकर राशि में, कुंभ राशि में या अपनी ऊंच राशि तुला राशि में बैठते हैं, तो वो उन राशि वालों को मालामाल बना देते हैं और ससपुरुष नामक राजयोग भी बना देते हैं। तो सिंह राशि वालों के लिए भी बहुत बढ़िया है, क्योंकि आपकी राशि से सप्तम शनि गोचर करेंगे तो आपके लिए भी बढ़िया रहेगा। लेकिन थोड़ा बहुत सिंह राशि वालों के लिए चिंताएं तो हल्की फुल्की रहेगी, क्योंकि ढाई साल बाद आपके ऊपर शनि की ढैया भी प्रारंभ हो जाएगी। और धनु राशि वालों के पास सिर्फ ढाई वर्ष हैं। ढाई वर्ष में धनु राशि वालों कुछ मेहनत की करिए, शनि आपकी मेहनत का फल आपको देगा, क्योंकि ढाई वर्ष बाद आपके ऊपर भी शनि की ढैया प्रारंभ हो जाएगी। तो ये ढाई वर्ष जो है धनु राशि वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और साथ में सिंह राशि वालों के लिए। तो ये दो ढाई वर्ष सिंह राशि वाले और धनु राशि वाले लाभ उठाएं और आपको फायदा होगा। मैंने आपको बताए बारह राशियों पर शनि के प्रभाव के बारे में, कौन सी वो राशियां हैं जिन पर शनि थोड़ा बहुत दिक्कतें उनको देने वाले हैं और कौन सी राशियां ऐसी हैं जिन पर शनि ग्रह उनको मालामाल करने वाले हैं। कुंभ राशि में जब शनि ग्रह गोचर करेंगे तो सात राशियों पर थोड़ा प्रॉब्लम देंगे और पांच राशि वालों को फायदा देंगे शनि ग्रह। लेकिन ये जो मैं आपको गोचर बता रहा हूं ये सब पर घटित नहीं होगा, क्योंकि आपकी कुंडली के अनुसार आप पे प्रभाव में कमी ज़्यादा आएगी, यानी कि आपकी कुंडली में अच्छे शनि ग्रह हैं तो आपको लाभ भी दे सकते हैं। और अब रही उपाय की बात, अगर आप शनि ग्रह का फल बहुत अच्छा चाहते हैं तो आपने हनुमान जी की सेवा करनी है। मंगलवार के दिन और शनिवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला, सिंदूर लगाने, हनुमान जी के ऊपर चोला चढ़ाना, हनुमान जी को हनुमान चालीसा का पाठ करना, सुंदरकांड का पाठ करना और साथ में बृहस्पतिवार के दिन पीपल के वृक्ष को प्रातःकाल जल चढ़ाना है और सूर्य को भी जल चढ़ाना है और सायंकाल में घी का दिया पीपल को, पीपल वृक्ष के जड़ में बृहस्पतिवार को जाना है। और शनिवार के दिन आपने पीपल वृक्ष की से, सेवा करनी है और उसके आसपास जो भी गंदगी हो वो गंदगी आप साफ करें शनिवार के दिन। और साथ में तेल का दिया या तिल का तेल का दिया या सरसों का तेल का दिया आप पीपल के वृक्ष के नीचे शनिवार को जलाएं। और हो सके जिन पर शनि की साढ़े साती है या शनि की ढैया है या शनि का कंठक कंठक शनि चल रहा है, वो राशि वाले अपने घर में शमी का पौधा लगाएं और शमी की पौधे की सेवा करें और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, नारायण कवच का पाठ करें, गणेश भगवान जी की सेवा करें, गौ की सेवा करें और सूर्य भगवान को अर्घ्य देंगे तो आपको लाभ रहेगा। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।